Wondershare Andromax एक ऐसा software है जिसमें आप flowchart या फिर diagram या फिर किसी भी परकार के electrical circuit और इसके अलावा project management systems को यहाँ पे आप इसमें बना सकते हैं तो आज की इस वीडियो में हम सेखेंगे कि किस परकार से हम Andromax software को अपने PC में कैसे install करते हैं इसका link वीडियो के description में दे रखा है वहाँ से open करेंगे तो आपके पास यहाँ पे कुछ इस तरीके से open हो जाएगा open होने के बाद आपको यहाँ पे try it free के उपर click करना है जैसे इसके उपर click करेंगे तो कुछ इस प्रकार से website open हो जाएगी और यहाँ पे आपके पास चार steps देखने के रिए मिल जाएगे जैसे की सबसे पहले आपके पास एक file download होगी जो की exe file होगी इसके बाद इसको यहाँ पे install anyway के उपर click करके install कर लेना है अगर आपके पास यह file download नहीं होती है तो आपको यहाँ पे restart download के उपर click करके download कर लेना है यहाँ पे मिरे पास downloaded section में file already download हो रखी है इसके उपर double click करके इसको यहाँ से open कर लेते हैं इसके बाद run के उपर click करना है yes के उपर click करेंगे इसके बाद terms and conditions को agree करना है then install के उपर click करेंगे जैसे की step 3 में दिखाये गया था और इसके बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पे wondershare android max का software install हो गया है so इसके बाद start now के उपर click करना है जैसे की आप यहाँ पे देख पा रहें the installation was successful आ गया है यहाँ पे so यहाँ से इसको minimize करेंगे then यहाँ पे software open हो रहा है so software को open होने देते हैं यहाँ पे कुछ इस प्रकारची यहाँ पे हमारेपास software completely install हो गया है अब यहाँ पे आप इन में से कुछ templates को use करके अपनी drawings को बना सकते हैं जैसे कि यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे templates देखने के लिए मिल जाते हैं या फिल आप यहाँ पे अपना new drawings भी create कर सकते हैं इसके अलावा यहाँ पे आपको एक अपना account भी create कर लेना है तो आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि किस प्रकार से हम यहाँ पे Fondas Shares का Entramax software को अपने laptop में किस प्रकार से install करते हैं और आने वादी वीडियो में हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर और bell icon को दबा दे ताकि नेक्स वीडियो का notification आप तक सबसे पहले पहुचे